हमारी पृथ्वी पर सत्तर परसेंट पानी और तीस परसेंट भूभाग है और इस तीस परसेंट भूभाग पर ही हम रहते हैं। इस सत्तर परसेंट भाग में पाँच महासागर हैं। आज हम इन्हीं पाँच महासागरों के बारे में चर्चा करेंगे। आइए हम जानने का प्रयास करते हैं कि महासागर क्या होते हैं। महासागर जलमंडल का प्रमुख भाग होते हैं। ये खारे पानी का विशाल क्षेत्र है। ये पृथ्वी का 96.6 भाग अपने आप से ढका रखता है। मतलब हमारी पृथ्वी के चारों तरफ पानी ही पानी है, जो कि 70 परसेंट है, और जिस भूभाग पर हम रहते हैं वो 30 परसेंट है। पृथ्वी सौरमंडल में एकमात्र ग्रह है जहाँ पर महासागर पाए जाते हैं। प्रमुख महासागर इस प्रकार हैं। हमारे पाँच महासागर हैं: प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, आर्कटिक महासागर और अंटार्कटिका महासागर। अब हम अलग-अलग इन महासागरों के बारे में जानने का प्रयास करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं इस तस्वीर में, ये है प्रशांत महासागर। ये प्रशांत महासागर विश्व का सबसे बड़ा और गहरा महासागर है। ये महासागर पृथ्वी के लगभग एक तिहाई भाग को कवर करता है। प्रशांत महासागर एशिया और ऑस्ट्रेलिया को अमेरिका से अलग करता है। किलर व्हेल सिर्फ प्रशांत महासागर में पाई जाती है। व्हेल का नाम तो आपने सुना होगा, सबसे बड़ी मछली, वो सिर्फ प्रशांत महासागर में पाई जाती है। विश्व के पिछहत्तर परसेंट सक्रिय ज्वालामुखी प्रशांत महासागर के बेसिन में ही स्थित हैं। विश्व की सबसे बड़ी महासागर की खाई मरीना गर्त प्रशांत महासागर में ही स्थित है और सबसे बड़ी लंबी रीफ प्रवाल भित्ति ग्रेट बैरियर रीफ ऑस्ट्रेलिया के तट पर प्रशांत महासागर में ही स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप न्यू गिनी, न्यू गिनी भी प्रशांत महासागर में ही है और ग्रीनलैंड दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप है। आपको प्रशांत महासागर के बारे में बहुत कुछ पता चला ना। अब हम जानते हैं आर्कटिक महासागर के बारे में। आर्कटिक महासागर विश्व का सबसे बड़ा दूसरा बड़ा महासागर है, जो आकार में प्रशांत महासागर का लगभग आधा है। मतलब सबसे बड़ा आपका महासागर प्रशांत महासागर था और उसके हाफ भाग का अटलांटिक महासागर इतना बड़ा है। ये अंग्रेजी भाषा के एस अक्षर के आकार का है। दिखने में ये एस आकार का दिखाई देता है। अटलांटिक महासागर को अंध महासागर के नाम से भी जाना जाता है और अटलांटिक महासागर को प्यासा महासागर भी कहा जाता है, क्योंकि विश्व की कई बड़ी नदियाँ जैसे अमेज़न नदी, मिसिसिपी नदी, कांगो नाइजर, ये सारी इसी महासागर में आकर गिरती हैं। अटलांटिक महासागर विश्व का सबसे अधिक व्यस्त महासागर है।
अटलांटिक महासागर में दुनिया के दूसरे महासागरों की अपेक्षा सबसे ज़्यादा मछलियाँ पाई जाती हैं। इस महासागर में 19 गर्त हैं। इस महासागर में सबसे ज़्यादा तीसरे नंबर पर आता है आपका हिंद महासागर। हिंद महासागर तीसरा विशाल महासागर है। हिंद महासागर को युवा महासागर भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसने अभी सात थ्री पॉइंट एट करोड़ वर्ष पहले ही अपना वर्तमान रूप ग्रहण किया है। महासागरों का पानी एक ही दिशा में बहता है, परंतु हिंद महासागर का पानी साल में दो बार अपनी दिशा बदल लेता है। विश्व की दो बड़ी नदियाँ ब्रह्मपुत्र और गंगा हिंद महासागर में ही मिलती हैं। आपको जो पिक्चर दिखाई दे रही है उसमें जो नीली साइड वाला पानी दिखाई दे रहा है वो हिंद महासागर का है, जबकि जो हरा सा मटेला पानी दिखाई दे रहा है वो प्रशांत महासागर का है। प्रशांत महासागर और हिंद महासागर आपस में कभी मिक्स नहीं होते, इनका पानी आपस में कभी भी नहीं मिलता। ये एक गजब और अजब सी बात है कि दोनों की सतहें आपस में मिल जाती हैं और बीच में एक बाउंड्री सी बना देती हैं, वो कभी भी आपस में पानी के रूप में नहीं मिलते। अब जानते हैं आर्कटिक महासागर के बारे में। आर्कटिक महासागर विश्व के पांच प्रमुख महासागरों में सबसे छोटा और सबसे उथला महासागर है। ये पृथ्वी के उत्तरी गोलार्ध में स्थित है।
अंटार्कटिका महासागर को दक्षिणी ध्रुवीय महासागर भी कहा जाता है।
Mission Shikshan Samvad की प्रस्तुति।